एश्वर्या राय अनल कपूर, राजकुमार राओ और पीहू स्टारर फिल्म फन्ने खान फाइनली थीटर्स में रिलीज हो चुकी है और कुछ ओडियन्स को ये फिल्म काफी ज्यादा पसंदा रही है इस फिल्म में खास तोर पर सबसे बहतरीन काम किया है सूपर स्टा अनल कपूर ने कुछ दर्शक एश्वर्या राय के सपोर्टिंग किरदार को लेकर ना खुश हैं तो वहीं दूसरे ओर एश्वर्या के सभी फैंस को उनकी आक्टिंग बेहत पसंदाई है वहीं बात करें राजकुमार राओ की तो हमेशा की तरह इस मूवी में भी राजकुमार राओ का अपना ही फ्लेवर देखने को मिला है बात करें इस फिल्म के कॉंसेप्ट की तो ये एक काफी इमोशनल और ड्रमाटिक फिल्म है साथ ही साथ बीच में आपको हलके फुलके fun-loving moments भी देखने को मिलेंगे राजकुमाराव और इश्वर्या की celebrity crush वाली chemistry भी बहतरीन है इस फिल्म में अनल कपूर एक ऐसे पिता का किरदार नभा रहे हैं जो अपनी बेटी को एक सूपरस्टा बनता देखना चाहते हैं इस सपने को पूरा करने के लिए अनल कपूर किन किन मुश्किलों का सामना करते हैं इस फिल्म में ये देख कर काफी ज़्यादा मज़ा आएक आपको साथ ही साथ ये फिल्म एक काफी ज़्यादा इमोशनल तच पर एंड होती है जो कि ओडियंस की आँखों में नमी लाने वाली है बात करे फिल्म के डिरेक्शन और सॉंग्स किये तो अतुल मांजरेकर ने इस फिल्म में डेब्जरेक्शन के तौर पर बहतरी इंकाम किया है साथ ही साथ, गाना, जवा है मोथबत ओडियंस को काफी ज़्यादा पसंद ही आ रहा है जानते हैं कि ओडियंस के बारे में क्या कहना है ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इस ब्रेथ फ्रेश एर बहुत ही टाइं के बद ऐसी रिफ्रेशिंग मुझे बहुत अच्छी लगी इंस्पाइर किया क्योंकि हरे के स्ट्रगल जो होते हैं उनकी जिंदगी से रिलेटेड एवन इसके सॉंगी बहुत अच्छा लगा मेरे अच्छे दिन कब आएंगे है इस फिल्म को मिलते हैं थी स्टार जानते हैं कि ओद लिए इसे क्या रेटिंग दी है 3.5 इंद फॉर स्टार जार्वा थाइए फोर दूंगा अइसा लगा हमारा ये मूवी रभी यू कमेंग कीजिये और ऐसी ही अपदेश के लिए सब्स्रा झाल झाल